हे ममाज एंड डैडीज, क्या आप एक प्रीमेच्योर बेबी के पेरेंट्स हैं और सेकंड प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं और आपके दिल में एक डर है, क्या होगा अगर सेकंड बेबी भी प्रीमेच्योर पैदा हो गया? मैं एक 24 वीक्स Micro Preemie की माँ हूँ और मेरी सेकंड प्रेगनेंसी फुल टर्म तक पहुंच पाई। एक्सट्रीमली प्रीमेच्योर बेबी की मां होने के बावजूद सेकंड प्रेगनेंसी फुल टर्म। और मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे मेरी सेकंड प्रेगनेंसी फुल टर्म तक पहुंच पाई। ममाज एंड डैडीज, मेरा एक Micro Preemie चैनल इंग्लिश में भी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। प्लीज़ उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी मदद कीजिए कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस तक पहुंच सकूं। और प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो के आखिर में मैं आपसे शेयर करूंगी कि प्रेगनेंसी के दौरान अपनी एनर्जी को पॉजिटिवली कैसे चैनलाइज करें ताकि आप प्रेगनेंसी के दौरान स्ट्रेस फ्री रह सकें। एक प्रीमेच्योर बेबी के पेरेंट्स होने की वजह से हम लोग बहुत ही ज़्यादा उतार चढ़ाव से गुजरे और जब मैं सेकेंड टाइम प्रेग्नेंट हुई तो खुश होने की बजाय हम लोग स्ट्रेस में थे, टेंशन में थे, क्योंकि हमें दोबारा से high risk of preterm birth था। दूसरा बच्चा भी प्रीमेच्योर होने के चांसेस ज़्यादा थे। मगर अच्छी बात ये थी कि अब हम लोग अलर्ट थे, हमें पता था कि हम प्रीमेच्योर बर्थ के रिस्क पर हैं। फिर हमने अच्छी मेडिकल एडवाइस के लिए अच्छे डॉक्टर्स को ढूंढना शुरू किया। इस बार हमने हॉस्पिटल सेलेक्ट किया, उसके बारे में रिव्यूज़ पढ़कर हम हॉस्पिटल गए और वहाँ पर प्रेग्नेंट लेडीज़ से बात की कि ये हॉस्पिटल कैसा है और ये डॉक्टर उन्हें कैसे लगते हैं। हमने बात की ऐसी माओ से जिनके बेबीज़ इस हॉस्पिटल में पैदा हो चुके थे और हमें सारे ही रिव्यूज़ काफ़ी पॉजिटिव मिले। उसके बाद हम यहाँ पर एक बहुत ही एक्सपीरियंस्ड डॉक्टर से मिले। हमने उन्हें अपने फर्स्ट प्रीमेच्योर बर्थ की पूरी मेडिकल हिस्ट्री बताई और यहाँ से हमारी सेकेंड प्रेगनेंसी कंटिन्यू हुई under strict medical supervision. Twelfth week of pregnancy पर NT scan and dual marker test की रिपोर्ट्स नॉर्मल आने के बाद डॉक्टर ने हमें सलाह दी cerclage cerclage की, cervical stitch की, सेकेंड प्रीटर्म बर्थ को अवॉइड करने के लिए। Cervical cerclage या स्टिच क्यों? क्योंकि पहली प्रेगनेंसी में जब अनयूजुअल ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई थी तो इमरजेंसी रेस्क्यू Cerclage किया गया था प्रीटर्म बर्थ को रोकने के लिए, मगर अनफॉर्चुनेटली वो Cerclage फेल हो गया था और मेरा पहला बेबी पैदा हो गया था सिर्फ 24 वीक्स में। अगर आप जानना चाहते हैं कि मेरा फर्स्ट Cerclage फेल कैसे हुआ तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मगर अब मेरी सेकंड प्रेगनेंसी में भी मुझे Cerclage की ज़रूरत थी, क्योंकि फर्स्ट प्रेगनेंसी में Cerclage लगाया जा चुका है तो सेकंड प्रेगनेंसी में भी Cerclage की ज़रूरत है, क्योंकि विदाउट Cerclage मेरा सर्विक्स और यूट्रस वीक होंगे, वो सेकंड प्रेगनेंसी को फुल टर्म तक हो सकता है कैरी ना कर पाए। इसलिए सेकंड प्रीटर्म बर्थ को प्रिवेंट करने के लिए दोबारा से सेकंड प्रेगनेंसी में Cerclage किया गया। हालांकि Cerclage से ये गारंटी नहीं है कि बेबी फुल टर्म ही होगा, but chances of full term pregnancy are much much higher. आइए अब बात करते हैं डूज एंड Don'ts की। bed rest. मैं अपने Cerclage के बाद पूरा वन मंथ bedrest पे थी। Cerclage के बाद रेस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब कभी भी मैं अपनी डॉक्टर के पास फॉलोअप्स के लिए जाती थी, उनका पहला क्वेश्चन होता था, are you resting properly, are you resting well. आपको सात से आठ घंटा रात में सोना बहुत ज़रूरी है और दो से तीन घंटा दिन में सोना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा भी आपको ज़्यादातर टाइम रेस्ट ही करते रहना चाहिए। मेरे केस में मैं सिर्फ एक महीने के लिए bedrest पे थी। अगर आपका सर्विक्स शॉर्ट है और आपको Cerclage दिया गया है तो हो सकता है डॉक्टर आपको एडवाइस करें कि आपको through out pregnancy bed rest पे रहना है। हर केस डिफरेंट होता है। आपके डॉक्टर आपको प्रॉपरली गाइड करेंगे कि किस तरह से आपको रेस्ट करना है Cerclage के बाद। स्टे हाइड्रेटेड। आपको दिन में दस से बारह ग्लास पानी पीना है और अच्छी मात्रा में लिक्विड लेना है। अगर आपकी बॉडी वेल हाइड्रेटेड है तो मोस्ट प्रोबेबली आपका यूट्रस रिलैक्स रहेगा। टेक मल्टीविटामिन्स ऑन टाइम। जो भी आयरन, कैल्शियम, मल्टीविटामिन या फिर जो भी मेडिसिन डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब की हैं, आपको उनको रेगुलरली ऑन टाइम लेना है ताकि आपके बच्चे का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रॉपरली हो सके और आपकी सेहत भी अच्छी रह सके। Nutritious and fibre rich diet. आपको पौष्टिक आहार लेना है, फाइबर रिच आहार लेना है ताकि आपको और आपके बेबी को पूरा पोषण मिले और आपका बेबी अच्छे से ग्रो हो और आप भी हेल्दी रहें। स्ट्रेस को कंप्लीटली अवॉइड करने का ट्राई कीजिए और ख़ुद को मेंटली एंड फिजिकली रिलैक्स रखिए। Don'ts, नो इंटीमेसी और लव मेकिंग आफ्टर Cerclage, क्योंकि इससे आपका सर्विक्स एंड यूट्रस स्टिमुलेट हो सकते हैं और अर्ली कॉन्ट्रैक्शंस स्टार्ट हो सकते हैं। Don't bend. Cerclage के बाद आपको झुकना नहीं है ताकि आपके यूट्रस और सर्विक्स पर स्ट्रेस ना पड़े। Don't lift heavy weight. किसी भी तरह का आपको वजन नहीं उठाना है ताकि आपके यूट्रस पे किसी भी तरह का कोई प्रेशर ना पड़े। स्पाइसी, ऑयली एंड कैफीन को अवॉइड कीजिए ताकि आप एसिडिटी से बच सकें। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, इससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, इंकरेजमेंट मिलता है। प्रेगनेंसी एक बहुत ही ख़ास टाइम है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट टाइम पीरियड है और इस दौरान किस तरह आप कम से कम स्ट्रेस ले सकते हैं, किस तरह आप अपनी एनर्जी को पॉजिटिवली चैनलाइज कर सकते हैं। Listen music. रिसर्च के हिसाब से प्रेग्नेंट मॉम्स और उनके अंदर पल रहे बेबी पर सूदिंग म्यूजिक का बहुत ही अच्छा इफेक्ट होता है। सूदिंग म्यूजिक के साथ मेडिटेशन कीजिए, सूदिंग म्यूजिक के साथ प्राणायाम कीजिए, ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए। प्रेगनेंसी के ट्वेंटिएथ वीक से गर्भ में पल रहा शिशु सुन सकता है, तो आप अपने पेट पर हाथ रखकर बेबी से बात कीजिए, उसके लिए गाने गाइए, बुक्स पढ़िए, स्टोरीज पढ़िए। आपको जिस तरह की भी आर्ट पसंद है, ये पेंटिंग हो सकती है, सिंगिंग हो सकती है, गार्डनिंग हो सकती है, क्रोशेट हो सकता है, निटिंग हो सकती है, आपको जो भी पसंद है अपने आप को उस आर्ट में बिजी रखिए। मैं अपनी प्रेगनेंसी के दौरान जेंटेंगल आर्ट करती थी, क्रोशेट करती थी, प्लांटर्स बनाती थी और स्ट्रेस को दूर रख पाती थी।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please hit the like button and subscribe my channel. आपसे बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होगी एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Lot of love to parents and their babies.